ओपो A3X 5G में किस तर से डिलेट हुआ फोटो वापस अपने मोबाईल में मंगा सकते हैं दोस्तो आजना है प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में आनेक बाद एक अप्लिकेशन डाउनलोड करना है जिस अप्लिकेशन का नाम है डिस्क डिगर फोटो रिकवर यह अप्लिकेशन का और 100 मिलियन तक डाउनलोड है तो चलिए मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ यह रहा डिस्क डिगर फोटो रिकवर तो यह application आपको download कर लेना है जो 100 million तक play store से download किया गया है download करने के बाद इसको open कर लेना यह इस तरह का interface आएगा उपर photo का नीचे video का यह दोनों option दे रहा है तो चलिए हम photo पे click करते हैं तो पहले permission मांगता है तो आपको पहले setting में जाके यहां पे इसको खोजना है और permission दे देना है यह रहा मैं इसको क्या कर रहा हूँ permission दे दे रहा हूँ तो इस तरह से आपको भी अपने mobile में permission दे देना है तो फिलाल photo का option open हो गया जो जो delete किया हूँ तो इसमें गोरो गोपाल जी का photo दिख रहा है तो फिलाल मेरा setting चालू हो गया है और इसको save करके देखता हूँ और बीच वाला option दिया है save का option तो चलिए मैं इस पे click करता हूँ save करके option में और यह आगे है फिलाल file manager में तो इसको alarm वाला file में save करके देखता हूँ होता है कि नहीं यह रहा है alarm का file और यहाँ पे मैंने ok करते रहा हूँ diya use to allow कर दे रहा हूँ अब जैसे allow कर दिये फिलाल दिखा रहा है कि मेरे file में आ चुका है तो no thank पे click कर देते हैं और बेक करते हैं और video check in करते हैं कि video इसमें recover हो रहा है कि नहीं तो फिलाल हम video अला file में आगे video में file में आने के बाद आपको क्या करना है इसमें check करना है कि जो भी आप video delete किये हो वो recover हो रहा है कि नहीं फिलाल हमारा video अला file चालू है और इसमें हम recover करके कोशिश कर रहा है सारा video जो screen पे मेरे दिख रहा है सारा मैंने delete कर दिया था और एक खुशी movie था जिसको मैंने delete किया था उसको recover करना है फिलाल देखता हूँ वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है आप एक खुशी movie था तो फिलाल मेरे को खुशी movie इसमें दिखाई दिया था फिलाल तो मैं movie पे click कर दिया खुशी movie जो नहीं आप रिलीज हुआ है फिलाल डिलेट कर दिया था तो इसमें क्लिक करता हूँ और इसको recover करके देखता हूँ alarm वाला फाइल में जिसमें पहले किया था उसी में तो चलिए हमने recover किया shape to file इसमें क्लिक किया क्लिक करने बाद फिर से alarm फाइल एटोमेटिक आ गया जो सिलेक्ट कर देगो वहाँ पे आ जाएगा allow कर देते हैं allow करके हमने ok कर दिया है पे दिखा दिया कि picture आपके alarm के file में आ चुका है तो चलिए हम में file manager में जाता हूँ जाके गोरो गुपाल का photo और दूसरा खुशी movie दो देख रहा हूँ कि इसमें आ गया कि नहीं recover हुआ है कि नहीं हुआ है तो चलिए आ जाते file manager में ये रहा file manager और file manager को open करते हैं open करके इसमें देखते alarm के file में ये रहा हमारा phone member और ये रहा alarm file ठीक है अब यहाँ पे slide करके देखने पे दोनों दिखा दे रहा है खुशी movie जी recover हो गया है और गोरो गोपल जी का photo जो recover किया था दोनों का दोनों recover हो गया है तो दोस्तो इस तरह से आप अपने mobile में भी photo video, audio कुछ भी recover कर सकते हैं दोस्तो ये video कैसा लगा? कमेंट करके बता है ये video अच्छा लगा तो like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और share कीजिए